नमस्कार, आज हम बात करेंगे रसायन औषधियों के बारे में। जी हाँ, जिंदगी भर रहो जवान रसायन चिकित्सा के साथ। तो जिंदगी भर जवान रहने वाली चिकित्सा को क्या कहते हैं? रसायन चिकित्सा। और आयुर्वेद में बहुत सारे रसायन बोले हैं, सिंगल औषधि वाले और बहुत सारी दवा डालकर जो बनते हैं वो वाले भी, ऐसा हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था। तो आज हम सिंगल औषधि वाली एक रसायन की बात करेंगे, उसका नाम है गुडूची गिलोय। जी हाँ, इसके ऊपर आपने ऑलरेडी वीडियो देखा होगा जिसमें कि हमने आपको बताया था बीमारी ना हो तब भी लिया जा सकता है। तो गुडूची के फ़ायदे उसमें हम जाने थे। आज हम जानेंगे कि रसायन के लिए अगर इसका यूज़ करना है तो कैसे और कब करना चाहिए। और कुछ लोग के सवाल थे कि गुडूची लेने से प्रॉब्लम होती है तब हम क्या करें, वो भी जानते हैं। गुडूची शब्द जो बना है वो गुडूती से बना है। गुडूती वर्ड का मतलब होता है देह का रक्षण करने वाली, जो शरीर को बचाने का काम करती है उसको गुडूती कहते हैं, जिससे कि गुडूची शब्द बना है। संस्कृत लैंग्वेज की महानता। अब इसको ना वयस्थापन गण में लिया है। वयस्थापन मतलब जो आपको लंबे समय तक जवान बनाकर रखती है, टिका के रखती है। उम्र बढ़ने के साथ जो आपके सेल डिजनरेट होते हैं, धातुओं का क्षय होता है, बॉडी में कमजोरी आती है, दिमाग में कमजोरी आती है, उन सारी बीमारियों से बचा के रखने के लिए गुडूची को लेने के लिए कहा गया है। इसका गुण आयुर्वेद में लघु स्निग्ध बोला है और ये गर्म होती है नेचर में, पर बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होती, इसलिए ये वात पित्त कफ तीन के तीनों, मतलब हर एक के लिए जो सूटेबल टॉनिक हो सकता है वो ये हो सकती है। अब इसको लेंगे तो क्या फ़ायदा होगा, हर एक रसायन जो है वो बॉडी की धातुओं को नरिश करता है, पर कौन सी विशेष धातु को नरिश करता है, तो ये वाला गुड़ूची वाला जो रसायन है वो रक्त धातु को ज़्यादा नरिश करेगा या वो रक्त धातु पे ज़्यादा अच्छा काम करेगा या उसको ज़्यादा नरिशमेंट देगा। रक्त धातु पे काम करने के कारण ऐसे लोग जो चाहते हैं कि मेरे रक्त धातु ज़्यादा अच्छे लंबे समय तक बनी रहे, या जिनको रक्त के इन्फेक्शन ज़्यादा होते रहते हैं, रक्त की बीमारी होती रहती है, शरीर में कहीं से भी खून वून निकलना, खो या बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक या ये सब सारी दवा खा के ब्लड ख़राब हो गया है, या कीमो ईमो जैसी जब थेरेपी लेते हैं उस टाइम पे, या जिन लोग ने स्टीरॉयड लिया है और उनके ब्लड में खराबी आई है ऐसे टाइम पे, या ब्लड की कोई भी आपकी तकलीफ़ है या ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है, ऐसे सारे के सारे लेवल पे ये ब्लड के ऊपर बहुत अच्छे से जाकर काम करती है। तो रक्त धातु वाला जिनको रसायन चाहिए वो काम करेगी। ये मज्जा के ऊपर भी जाकर काम करती है। मज्जा मतलब आपकी आँख और आपका ब्रेन। तो मज्जा पर जाने के कारण आपको ये फ़ायदा होगा कि आपकी आँख को अच्छा रखेगी, आपके ब्रेन रिलेटेड डिसऑर्डर उसमें भी ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगी। रक्त का एक काम आयुर्वेद में बोला है जीवन। जीवन मतलब कई सारी ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें आयु कम होने लग जाता है, जैसे कि कई सारे टाइप के एनीमिया है। एनीमिया में क्या होता है, ठीक से जो ब्लड है वो बनता नहीं, ब्लड ठीक से ना बनने के कारण जिस भी व्यक्ति को ये हुआ रहता है। अब एनीमिया के भी बहुत सारे टाइप है, तो जिसको भी ये हुआ रहता है आप देखिए उसकी जो आयु है वो बहुत कम हो जाती है। या ट्यूबरकुलोसिस जैसी बीमारी है, किसी भी इन्फेक्शन के कारण क्या चांसेस रहते हैं कि आप जल्दी ख़त्म हो जाओ, जिसे कि आयुर्वेद में अकाल मृत्यु कहते हैं।
ऐसी सारी कंडीशन में ये जो दवा है यूजफुल रहेगी। ये मेद धातु पे भी जाती है, तो ये वाला जो टॉनिक है वो उस टाइप से ज़्यादा फायदा करेगा जिन लोगों को वजन कम करके यूज़ करना है। बहुत बार टॉनिक मतलब हम क्या समझते हैं, वेट बढ़ेगा, पर आयुर्वेद में अलग अलग टाइप के टॉनिक भी बोले हैं। कई ऐसे टॉनिक है जो मोटे लोगों के लिए भी सूटेबल है, वरना कोई आदमी बोलेगा मेरा वजन वैसे ही बढ़ा है, तुम लोग बोलते हो च्यवनप्राश खाओ और वजन बढ़ेगा तो मैं क्या करूँगा, मैं मुझे श्वास की तकलीफ ज़्यादा वजन के कारण हो रही है, या मुझे डायबिटीज़ हो के मुझे कोई टॉनिक चाहिए। ऐसे टाइम पे अगर आपको शुगर है, मोटापा है, शुगर लेवल कम करना है, फैट कम करना है, तो ये इस टाइप का जो गुड़ूची वाले जो रसायन है वो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। साथ ही इसे लेंगे तो आपकी ये स्किन के ऊपर भी, मतलब ये टॉनिक अगर आप कंटिन्यू लेंगे तो आपकी स्किन के लिए, स्किन डिसऑर्डर पे हमने एक वीडियो डाला जिसमें आपको बताया था गुड़ूची, सौंठ और घी लेना चाहिए, उस पर काम आएगा। सभी तरह के जॉइंट पेन में आपके लिए यूज़फुल होगा। ये आपकी किडनी डिसऑर्डर्स के लिए फ़ायदेमंद होगा जिसमें बहुत ज़्यादा यूरिन जाता है, इस तरह की बीमारी में, जिनको बहुत ज़्यादा कफ होता है उस बीमारी में, ऐसी बहुत सारी बीमारी में लंबे समय तक यंग बने रहने के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए या इन्फेक्शन से बच के रहने के लिए कोई एक टॉनिक होना चाहिए तो वो है गुड़ूची। अब कैसे यूज़ करना है, तो आयुर्वेद में जो रसायन काल है, रसायन काल मतलब जो भूखे पेट दवा ली जाती है उसे रसायन काल कहते हैं। तो इसे लेने का जो बेस्ट टाइम होगा वो सुबह छः बजे के आसपास का टाइम आप लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा। मतलब सुबह छः बजे ये दवा ले लो और उसके तीन घंटे बाद ही कुछ खाना पीना है। औषधि को जो पाचन होने में टाइम लगता है उसे आयुर्वेद में तीन घंटा बोला है, तो सुबह छः बजे के आसपास आप इसे ले सकते हैं। इसका जो स्वरस है या लिक्विड है या इसका काढ़ा बनाकर ले रहे हैं तो जो 40, 60 या 100 ml तक ले सकते हैं। 40 ml से चालू करो, धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते 100 ml तक आप इसे ले सकते हो। अगर आप चूर्ण के फॉर्म में इसे ले रहे हैं तो वो एक से तीन ग्राम की मात्रा में ये जो गिलोय का काढ़ा आता है वो मिलता है। जिनके पास ताज़ा लकड़ी है वो काढ़ा बनाकर ले सकते हैं, और जिनके पास पाउडर है वो एक से तीन ग्राम उसके फॉर्म में ले सकते हैं, पाउडर के फॉर्म में। अब वात पित्त कफ तीनों प्रकृति के लिए सूटेबल है, तो वात वाले अगर इसे ले रहे हैं तो घी के साथ ले सकते हैं, आधा चम्मच घी आप मिला के पाउडर में ले सकते हो, या काढ़े गर जब काढ़ा हल्का गर्म रहेगा आधे से एक चम्मच घी डाल के ले सकते हो। अगर आप वात वाले हो, मतलब आपको गैस बहुत होती है, हवा बहुत होती है, हड्डियों से खटखट आवाज़ आती है, पतले हैं, ऐसे टाइम पे। पित्त वाले हैं तो इससे जो खड़ी साखर होती है, मिश्री होती है, उसके साथ ये वाला लेना चाहिए। जितनी ये पाउडर रहेगा उतनी मिश्री, खड़ी वाली जो बड़ी शक्कर आती है वो मिलाकर सुबह ले सकते हैं, या जो काढ़ा बनाएंगे उसमें मिश्री डाल के ले सकते हो। अगर कफ वाले हैं या कफ के डिसऑर्डर है, पित्त वाले मतलब जिनको गर्मी वर्मी बहुत लगती थी, बाल सफ़ेद बहुत जल्दी हो रहे हैं, हाथ पैर में जलन होता है, शरीर में कहीं से भी खून निकलता है, इस टाइप के लोगों के लिए वो। अगर कफ वाले हैं मतलब डायबिटिक पेशेंट है, मोटे पेशेंट है, फैट कम करना है या चर्बी कम करना है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, लिपिड बढ़ा हुआ है, लिपिड प्रोफाइल बिगड़ी हुई है, ऐसे टाइम पे इसे लेना है तो शहद के साथ आप ले सकते हैं। काढ़ा बनाकर ले रहे हैं तो काढ़ा जब हल्का जब ठंडा हो जाएगा तब एक चम्मच शहद के साथ, या पाउडर ले रहे हैं तो डायरेक्ट शहद मिलाकर उसे सुबह खाली पेट खा सकते हैं। ऊपर से सादा पानी लेना है। तो ये तीन टाइप के लोगों के लिए ये हो गया। अब कुछ डाउट आता है इसके साथ कि कितने दिन इसे लेना चाहिए। तो रसायन को तो वैसे कंटिन्यू लेने के लिए बोला है, अगर कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रही तो आप इसे कंटिन्यू भी कर सकते हैं, वरना एक महीने कोई भी दवा लीजिए, क्योंकि एक महीने में सभी धातुएं बन जाती हैं। एक महीने में लेने के बाद पाँच दिन का गैप दे दीजिए, फिर एक महीना कंटिन्यू कीजिए, ये टेक्निक भी कर सकते हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि मुझे गिलोय लेने से कॉन्स्टिपेशन होता है या मुझे गुड़ूची लेने से बॉडी में पेन होने लगता है। तो जिनको कॉन्स्टिपेशन होता है वो इसलिए क्योंकि जो गिलोय है, गुड़ूची जो है, उसका जो मेन टेस्ट है वो बिटर टेस्ट है, कड़वा टेस्ट है। अब कड़वे टेस्ट वाली नेचर की दवाइयाँ ज़्यादातर क्या करती हैं, बॉडी में सुखाने का काम करती हैं। इसलिए तो ये डायबिटीज़ वायबिटीज़ जैसी बीमारियों में जिसमें एक्स्ट्रा गीलापन रहता है उसमें ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। तो अगर आपको गुड़ूची लेने से आपके शरीर में ड्राइनेस आ रहा है या गुड़ूची लेने से आपको कॉन्स्टिपेशन होता है, इस तरह की अगर आपकी कुछ समस्या है, और तब तो गुड़ूची के बदले कोई दूसरी दवाइयाँ लीजिए जो कि कॉन्स्टिपेशन ना करती हो, जैसे कि शतावरी, अश्वगंधा, इस तरह की दवा। और अगर आपके दिमाग में ऐसा नहीं मुझे गुड़ूची गिलोय ही लेना है और उसका मुझे प्रॉब्लम ना हो, तो उसका जो तिक्त रस है उसको घी के साथ ले लो या दूध के साथ ले लो। मतलब जैसे गुड़ूची की टैबलेट खा रहे हो तो गर्म दूध ले लो या उसको घी में मिला कर ले लो। घी या दूध के साथ आप लेंगे तो आप देखेंगे कि गुड़ूची लेने से जो आपको कॉन्स्टिपेशन की तकलीफ हो रही है या गुड़ूची लेने से जिन लोगों को जॉइंट पेन की समस्या होती है वो वाली तकलीफ नहीं होगी। वैसे आयुर्वेद में बहुत सारे रसायन हैं, जरूरी नहीं कि आप केवल गुड़ूची ही लें, पर अगर गुड़ूची लेना ही है तो घी या फिर दूध के साथ ले लो। एक और डाउट आता है, गुड़ूची सत्व ले सकते हैं क्या? गुड़ूची सत्व ले सकते हैं, पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि प्योर सत्व मिलना बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल है। मिलता है मार्केट में, पर मिलावट वाला काम पता है ना, वो ज़्यादातर मिलता है। तो गुड़ूची का आप डायरेक्ट लकड़ी या पाउडर यूज़ करें, सत का भी आप हाफ ग्राम से लेके एक ग्राम तक यूज़ कर सकते हैं, पर सत जो वाली दवाइयाँ होती हैं वो थोड़ी ठंडी ज़्यादा होती हैं। आप डायरेक्ट गुड़ूची का पाउडर, टैबलेट, घनवटी, स्वरस, काढ़ा ये यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। कौन कौन यूज़ कर सकता है? तो सभी प्रकृति के लोग यूज़ कर सकते हैं। कब से यूज़ कर सकते हैं? फीवर वीवर आने में भी यूज़ कर सकते हैं। इसका और ज़्यादा यूज़ क्या क्या है वो हमने वीडियो डाल कर रखा है, वो आप वीडियो देख सकते हैं। इसका रसायन सेवन जो काल है वो 16 के साल के ऊपर सभी के सभी लोग एज अ टॉनिक यूज़ करना है तो कर सकते हैं। एक महीना यूज़ करो, पाँच दिन गैप दे दो, फिर एक महीना यूज़ करो, इस तरीके से आप कर सकते हो। हाँ, लास्ट जाते जाते गुड़ूची का इतना यूज़ कर रहे हो तो प्लीज़ गुड़ूची अपने घर के आसपास लगाओ भी, वरना ऐसा ना हो जाए कि सब यूज़ कर रहे हैं और ये बेचारी ख़त्म ही हो जाए। और जाते जाते एक ख़ास बात, लीवर, स्प्लीन और किडनी, ये तीन ऑर्गन पे ये ज़्यादा अच्छा एक्शन करेगी। तो इन सिस्टम से जुड़ी हुई जो अगर आपको कोई भी बीमारी याद आती है, वो चाहे लीवर की हो, हेपेटोमेगाली हो, फैटी लीवर हो, या फिर आपको जॉन्डिस जैसी प्रॉब्लम हो, या स्प्लीन की बीमारी हो, स्प्लिनोमेगाली हो, इस तरह का कुछ प्रॉब्लम हो, किडनी रिलेटेड कोई डिसऑर्डर हो, इन तीनों के तीनों डिसऑर्डर में ये ज़्यादा अच्छा काम करेगी। तो ये था ज़िंदगी भर जवान रखने वाली दवाइयों की लेक्चर सीरीज़ में पहली दवा। आप कमेंट करके बताइए कि कौन सी दवा के बारे में आप और जानना चाहते हैं, कौन से रसायन के बारे में जानना चाहते हैं और हम अपने रिव्यू में और क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, वो भी आप कमेंट करके प्लीज़ बताइए। बाकी कुछ डाउट है तो आपके कमेंट के आधार पर हम वीडियो लाते ही रहेंगे। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।